हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। आज की वीडियो का श्रेय जाता है श्रीमान प्रशांत श्रीवास्तव जी को। Thank you Srivastava ji कि आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके pnb metlife के century plan की इंफॉर्मेशन जानने की इच्छा जाहिर की। हम हमेशा अपने दर्शकों के प्रश्नों के अनुसार ही इंफॉर्मेशन लेकर के आते हैं, तो इसी बात पे आप चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल पे ज़रूर क्लिक करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि हम हमेशा अपने दर्शकों के प्रश्नों के अनुसार ही कार्य करते हैं। आइए जानते हैं pnb metlife के century plan की पूरी इंफॉर्मेशन। ये प्लान एक नॉन लिंक्ड वाला प्लान है, मतलब कि आप जो प्रीमियम पे करेंगे वो किसी भी हाई रिस्क इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में जाके इन्वेस्ट नहीं होगी, इक्विटी में तो बिल्कुल भी नहीं। पार्टिसिपेटिंग या होल लाइफ के लिए, मतलब कि आपको यहाँ पे मनी का लिक्विडिटी का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा बोनस के रूप में। प्लान में आपको अलग अलग तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। पहला ऑप्शन है super income option, दूसरा ऑप्शन आता है स्मार्ट इनकम ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है इसमें फ्यूचर इनकम ऑप्शन। तीनों ही ऑप्शन के नाम से आपको पता लग गया यहाँ पे कि आपको मनी का लिक्विडिटी मिलने वाला है, क्योंकि इनकम ऐड हो रहा है, राइट। और तीनों ही ऑप्शन एक दूसरे से अलग अलग हैं, तीनों ऑप्शन अलग अलग तरीके से कार्य करते हैं, तीनों के बेनिफिट अलग अलग है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग अलग है। तो ऐसे में आपको कंफ्यूजन से है बचाना। तो इस वजह से आज की वीडियो में, मतलब कि century plan के फर्स्ट पार्ट में हम super income option की ही डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो आइए जानते हैं super income option का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो सबसे पहले पॉलिसी टर्म, पहला ऑप्शन आपको मिलता है पॉलिसी टर्म में 100 में से आप माइनस कर देंगे, घटा देंगे अपना एंट्री एज को। दूसरा ऑप्शन है 80 में से आप माइनस कर देंगे अपना एंट्री एज को, तो ये आपका पॉलिसी टर्म निकल करके आ जाएगा। दोनों में से एक ऑप्शन आपको चूज करना है। प्रीमियम पेइंग टर्म का ऑप्शन है यहाँ पे पाँच साल, आठ, पाँच साल, छः साल, सात साल, आठ साल, नौ साल, दस साल लगातार ऐसे। फिर उसके बाद बारह साल और पंद्रह साल का आपको प्रीमियम पेइंग टर्म का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। अब इस प्लान के अंदर एक कॉमन फीचर है, या बोल लीजिए एक वैल्यू एडेड ऑप्शन है, जिसका नाम है फैमिली केयर ऑप्शन। ये वेवर ऑफ प्रीमियम राइडर की तरह काम करता है, राइट। और ये प्रीमियम पेइंग टर्म के दौरान ही ज़्यादातर वैलिड होता है, क्योंकि तभी तो प्रीमियम वेव ऑफ होगी। मान लीजिए किसी ने ये ऑप्शन ले लिया है, प-, दस साल का प्रीमियम पेइंग टर्म था, पाँच साल उसने प्रीमियम पे किया और पाँच साल रह गए हैं, उसकी डेथ हो गई, तो ऐसे में नॉमिनी को सम अश्योर्ड का जो बेनिफिट होगा डेथ पे वो मिल जाएगा और प्रीमियम वेव ऑफ हो जाएंगी और मेच्योरिटी तक प्लान कंटिन्यू चलेगा और बेनिफिट भी मिलेंगे। अगर आप ये प्लान फैमिली केयर ऑप्शन के साथ में लेते हैं तो मिनिमम एंट्री एज होगी 18 साल। अगर आप ये प्लान बिना फैमिली केयर ऑप्शन के साथ लेते हैं तो मिनिमम जो एंट्री एज होगी वो होगी जीरो ईयर, मतलब 30 दिन तक, ठीक है। मैक्सिमम एंट्री एज लिमिट होगी किसी भी प्रीमियम पेइंग टर्म ऑप्शन के साथ में। अगर आप ये प्लान फैमिली केयर ऑप्शन के साथ लेते हैं तो वो होगी एज लिमिट मैक्सिमम 50 साल।
अगर आप ये प्लान फैमिली केयर ऑप्शन के साथ में नहीं ले रहे हैं स्मार्ट इनकम ऑप्शन को, और आपका प्रीमियम पेइंग टर्म जो है पाँच साल से लेकर नौ साल के बीच में या नौ साल तक है, तो मैक्सिमम मैच्योरिटी एज होगी पचपन साल। बाकी अगर आपका प्रीमियम पेइंग टर्म दस साल, बारह साल, पंद्रह साल का है तो साठ साल का आपको यहाँ पे मैक्सिमम एंट्री एज लिमिट देखने के लिए मिलेगी। बात करते हैं यहाँ पे मैच्योरिटी एज लिमिट की super income option के साथ में सौ साल पहला ऑप्शन है कि मतलब आप ये प्लान लेंगे और आप सौ साल तक की एज तक इसमें बने रहना चाहेंगे, पहला ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे अस्सी साल की आप ये प्लान लेंगे और अपने अस्सी साल की एज तक इस प्लान में बने रहना चाहेंगे, राइट। ये दो ऑप्शन मिलते हैं, दोनों में से एक आपको चूज करना होता है। बात आती है समर शॉर्ट की super income option के साथ में अगर आपका प्रीमियम पेइंग टर्म पाँच साल से लेकर नौ साल तक का है तो छः लाख रुपए का मिनिमम समर शॉर्ट लिमिट देखने के लिए मिलता है। यही आपका प्रीमियम पेइंग टर्म जो है दस साल, बारह साल या पंद्रह साल का है तो मिनिमम जो समर शॉर्ट लिमिट है वो दो लाख चालीस हज़ार रुपये का आपको इस प्लान के अंदर मिलता है super income option के साथ में। मिनिमम प्रीमियम का लिमिट जो है super income option के साथ में अगर आपका प्रीमियम पेइंग टर्म पाँच साल, छः साल, सात साल, आठ साल, नौ साल का है तो साठ हज़ार रुपये सालाना है। लेकिन अगर आपका जो प्रीमियम पेइंग टर्म है वो दस साल, बारह साल, पंद्रह साल का है तो चौबीस हज़ार रुपये सालाना मिनिमम प्रीमियम लिमिट होगा दस साल, बारह साल और पंद्रह साल प्रीमियम पेइंग टर्म के साथ में। मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है समर शॉर्ट पे भी और प्रीमियम पे भी, क्योंकि वो डिपेंड करता है अंडरराइटिंग रूल्स एंड रेगुलेशन के अनुसार। सर्वाइवल बेनिफिट की बात करें तो सर्वाइवल बेनिफिट आपको इसके अंदर दो तरीके के मिलते हैं और ये सर्वाइवल बेनिफिट मिलना शुरू होते हैं आपको आपके पॉलिसी ईयर का वन ईयर कंप्लीट होने पे। प्रीमियम पे किया, एक साल कंप्लीट हो गया, देन आपको ये मिलना शुरू होंगे। पहला टाइप है गारंटेड सर्वाइवल बेनिफिट, दूसरा टाइप है non guaranteed survival benefit. Survival benefit को आप कैश बोनस भी कह सकते हैं। तो सबसे पहले गारंटेड सर्वाइवल बेनिफिट की या कहें कि गारंटेड कैश बोनस की बात कर लेते हैं। तो ये जो गारंटेड कैश बोनस है, राइट, ये आपको मिलता है जब आपका प्रीमियम पेइंग टर्म चल रहा होता है तभी। दस साल का प्रीमियम पेइंग टर्म है तो दस साल तक ये मिलेगा। इसकी कैलकुलेशन की जाती है, गारंटेड कैश बोनस रेट का मल्टीप्लाई किया जाता है एनुअलाइज प्रीमियम में। मान लीजिए आपने फैमिली केयर ऑप्शन के साथ में ये प्लान लिया और आपका प्रीमियम पेइंग टर्म दस साल से कम है तो आपके सालाना प्रीमियम का जो एनुअलाइज प्रीमियम होगा उसका दो प्रतिशत मिलेगा। अगर आपका प्रीमियम पेइंग टर्म दस साल से है ज़्यादा है या दस साल का है तो पाँच प्रतिशत मिलेगा। अगर आप ये प्लान फैमिली केयर ऑप्शन के बिना ही ले रहे हैं और आपका जो प्रीमियम पेइंग टर्म है वो दस साल से कम है तो पाँच प्रतिशत और दस साल या दस साल से ज़्यादा है तो दस प्रतिशत आपके प्रीमियम का मिलेगा। अब बात आती है यहाँ पे नॉन गारंटेड सर्वाइवल बेनिफिट की या कह लीजिए नॉन गारंटेड कैश बोनस की। नॉन गारंटेड कैश बोनस भी जब आपका फर्स्ट पॉलिसी ईयर कंप्लीट होता है तब से ये मिलना शुरू होता है आपको, और ये आपको मिलता है या तो डेथ केस हो जाए वहाँ तक या मैच्योरिटी तक आपको लगातार ये मिलता रहता है। और ये डिपेंड करता है कि जो फ्यूचर जो फंड है उनकी परफॉर्मेंस में। फंड का मतलब जैसे कि डेप्ट है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, गवर्नमेंट बॉन्ड है, इस तरीके के जो फंड है। इक्विटी इसमें शामिल नहीं है, डरिएगा नहीं क्योंकि सुरक्षित माना जाता है।
इसी के साथ में आपको इस प्लान में ऑप्शन मिलता है कि जो कैश बोनस आपको मिल रहे हैं सर्वाइवल बेनिफिट, अगर आप इनको अक्यूमुलेट करना चाहते हो तो किसी भी पॉलिसी टर्म पे आप कंपनी को बोलोगे कि भाई मेरा जो कैश बोनस आप दे रहे हो इसको अक्यूमुलेट कर दो, तो ऐसे में कंपनी इसको अक्यूमुलेट करना शुरू कर देगी मंथली बेसिस पे, और उसमें तीन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत का जो रिवर्स रेपो रेट है आरबीआई का, उसके अनुसार आपको वहाँ पे रिटर्न ऐड होना यहाँ पे शुरू हो जाएगा। अब एक बार अगर आपने बोल दिया कि अक्यूमुलेट करो, अगर आपका उसके बाद मन करता है कि अक्यूमुलेट नहीं हो, आपको मिलना शुरू हो जाए, तो उसके लिए भी आप आराम से बोल सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आपने अक्यूमुलेशन के लिए बोल दिया तो वो अक्यूमुलेट ही होता रहेगा, आपके ऊपर ये चॉइस रहेगी। और इसी के साथ में अगर आप अपने अक्यूमुलेटेड बोनस को पूरी तरीके से विड्रॉल करना चाहो तो किसी भी पॉलिसी के टाइम में आप उसको विड्रॉल भी कर सकते हो। इसी के साथ में अगर आप ये चाहते हो कि जो आपने बोनस को अक्यूमुलेट किया है वो आपको monthly mode, yearly mode, quarterly mode या हाफ ईयरली मोड पे मिलता रहे, तो पॉलिसी एनिवर्सरी के तीस दिन पहले आपको रिटर्न में एप्लीकेशन देनी होगी। और ये चार्ट जो आप देख रहे हैं ना, उस तरीके से आपको ये मिलना शुरू हो जाएगा। इसको पॉज करके पढ़ लीजिएगा, ऐसा इसमें कोई डिफिकल्टी नहीं, आप समझ जाएंगे आराम से। अब बात आती है यहाँ पे डेथ बेनिफिट की। डेथ बेनिफिट की वो भी फैमिली केयर ऑप्शन के बिना, तो मिनिमम गारंटेड डेथ बेनिफिट है एक सौ पाँच प्रतिशत सारा जितना भी प्रीमियम पे किया गया होगा till the date of death तक उसका एक सौ पाँच प्रतिशत, ये मिनिमम गारंटेड है डेथ बेनिफिट। दूसरा इसमें ऐड होता है sum assured on death. Sum assured on death का मतलब है दस गुणा आपका जो एनुअलाइज प्रीमियम है वो, और डेथ बेनिफिट फैक्टर में गुणा किया जाएगा एनुअलाइज प्रीमियम का। अब इनमें से जो भी हाई होगा वो सम अश्योर्ड ऑन डेथ हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर पॉलिसी लंबे समय तक चल रही है तब जाके आगे चल के अगर डेथ हो जाती है तो उस केस में sum assured on death accrued bonus अगर है तो इंटरिम बोनस या सिंपल रिवर्सनरी बोनस भी आप इसको कह सकते हो, दोनों में से ये इंटरिम बोनस, ज़्यादा के इंटरिम बोनस ही आपको मिलता है, और terminal bonus, interim bonus, terminal bonus और सम अश्योर्ड ऑन डेथ मिलता है अगर लंबे समय तक पॉलिसी चलती है नॉर्मली। बाकी ये सारी चीज़ें ऐड होकर के आपको मिल जाएंगी। और हमको पता है कि बोनस नॉन गारंटेड होते हैं आफ्टर प्रीमियम पेइंग टर्म, ये चीज़ हम लोग जानते हैं, ठीक है। और ऐसा रिटर्न में भी है पॉलिसी डॉक्यूमेंट में। अब अगर हम लेते हैं फैमिली केयर ऑप्शन तो वहाँ पे डेथ बेनिफिट क्या होने वाला है। फैमिली केयर ऑप्शन लेंगे तो जो सम अश्योर्ड होगा ऑन द डेथ वो डिपेंड करेगा फैक्टर पे, और जो फैक्टर जो है दस से लेके पंद्रह के बीच में होता है। ये जो फैक्टर होता है ये डिपेंड करता है हमारे एंट्री एज पे और मैच्योरिटी ऑप्शन पे। जैसे कि मान लीजिए चालीस साल का एंट्री एज है और मैच्योरिटी ऑप्शन हमने ले लिया सौ साल का, तो ग्यारह दशमलव दो पाँच यहाँ पे हमारा दिए डेथ फैक्टर निकल के आ गया। इसकी कैलकुलेशन कैसे की जाएगी, ये जो डेथ फैक्टर आया है इसको गुणा कर दिया जाएगा एनुअलाइज्ड प्रीमियम में, तो हमारा सम अश्योर्ड ऑन डेथ यहाँ पे निकल के आ जाएगा अगर हम फैमिली केयर ऑप्शन ले रहे हैं। अगर अस्सी साल का हम मैच्योरिटी ऑप्शन लेते हैं, चालीस साल की एज है, तो दस दशमलव दो शून्य ये हमारा होगा डेथ फैक्टर, जिसकी गुणा कर देंगे हम एनुअलाइज प्रीमियम में।
बाकी और भी बेनिफिट है वो एग्जाम्पल के तौर पे आगे एक्सप्लेन करूंगा आपको, तो एंड तक देखना वीडियो। मैच्योरिटी बेनिफिट की बात करें, sum assured on maturity, accrued bonus, ठीक है, फिक्स इनकम का उसमें अगर आपने ऑप्शन बनाया था, फिक्स उसको कर लिया था, तो उस तरीके से वो भी आपको मिल जाएगा। अगर आपने अक्योर्ड होने के साथ में इंस्टॉलमेंट में बोला था, फिर आपने नहीं लिया, उसको फिक्स कर दिया गारंटेड बोनस को, तो वो भी मिल जाएगा। टर्मिनल बोनस भी आपको मिल जाएगा। तो देखा जाए सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी क्या है, राइट, आपका जितना भी प्रीमियम आपने पे किया एनुअलाइज वो प्लस एडिशनल बेनिफिट, ये होगा सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी। तो अब यहाँ पे एडिशनल बेनिफिट को हम समझ लेते हैं। अब ये जो एडिशनल बेनिफिट है ये हमें जब मिलता है जब हम ऑनलाइन पॉलिसी को लेते हैं, राइट। और ये जो एडिशनल बेनिफिट है ये मिलता है हमें हमारे सम अश्योर्ड पे, लेकिन डिपेंड करता है कि हम प्रीमियम कितना पे कर रहे हैं और मैच्योरिटी पे मिलता है। मान लीजिए आपने एक लाख रुपए का प्रीमियम पे कर रहे हैं, आप ऑनलाइन आप ये प्लान ले रहे हैं, तो ऐसे में पाँच प्रतिशत आपका जो रेट है आपके सम अश्योर्ड पे एप्लीकेबल हो जाएगा जो मैच्योरिटी पे मिलेगा। अब एक लाख का प्रीमियम है तो उसका टेन टाइम्स हमारा क्या हो जाएगा, सम अश्योर्ड, मतलब कि दस लाख रुपए का सम अश्योर्ड हो जाएगा। दस लाख का पाँच प्रतिशत हम निकालेंगे तो आप लोगों को पता है कि पचास हज़ार रुपये हो जाएंगे जो कि मैच्योरिटी पे हमें ये मिल जाएंगे अगर हम ये प्लान ऑनलाइन लेते हैं तो, तभी हमें ये एडिशनल बेनिफिट जो है एप्लीकेबल होगा, आइदर नहीं। अब एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं सारी चीज़ों को, सारे बेनिफिट को कैलकुलेशन करके। मान लीजिए चालीस साल की किसी की एज है, एक लाख रुपए एनुअलाइज्ड प्रीमियम वो सालाना पे कर रहा है। प्रीमियम पेइंग टर्म उसने यहाँ पे लिया दस साल का और जो मैच्योरिटी ऑप्शन है उसने लिया यहाँ पे अस्सी साल का, ठीक है। हम ये मान के चल रहे हैं कि हमने ये प्लान यहाँ पे ऑनलाइन लिया था तो हमें यहाँ पे एडिशनल बेनिफिट भी मिल जाएगा एक लाख के प्रीमियम पे पचास हज़ार, जैसे मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं सीधा मैच्योरिटी की, मतलब सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी यहाँ पे क्या होगा, sum of paid of all premium, तो मतलब दस साल में हमने दस लाख रुपए पे कर दिए, एडिशनल बेनिफिट के हो गए पचास हज़ार, तो दस लाख पचास हज़ार रुपये हो गए हमारा यहाँ पे सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी, ठीक है जी। अब बात आती है यहाँ पे गारंटेड सर्वाइवल बेनिफिट की, जिसको हम बोलते हैं गारंटेड कैश बोनस, ठीक है। इसका रेट हमें पता ही है कि अगर हम दस साल का प्रीमियम पेइंग टर्म है तो दस प्रतिशत है, ओके, तो प्रीमियम का दस परसेंट हमने निकाला तो दस हज़ार हो गया। अब दस साल का प्रीमियम पेइंग टर्म है तो मतलब ये दस साल हमें मिलेगा, तो गुणा कर देंगे दस का, तो कितना हो जाएगा हमारा गारंटेड सर्वाइवल बेनिफिट या गारंटेड कैश बेनिफिट हो जाएगा हमारा एक लाख रुपए दस साल में हमें ये मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे जानेंगे non guaranteed death benefit, non guaranteed survival benefit, death benefit बोल गया, I am sorry, non guaranteed survival benefit या कैश बेनिफिट। अब इसका जो रेट है वो हम अज्यूम करेंगे क्योंकि ये फिक्स्ड नहीं होता और फर्स्ट पॉलिसी ईयर के एंड होने पे ये हमें मिलता रहता है। अब हमने यहाँ पे मान लिया कि इसका जो क्या कहते हैं रेट है वो है एट परसेंटेज का, लेकिन हमें कितने साल मिलेगा, मैच्योरिटी एज में से हम एंट्री एज घटा देंगे, मतलब एंटायर पॉलिसी टर्म मिलेगा तो चालीस साल तक हमें ये मिलेगा। अज्यूम रेट कितना था हमारा आठ प्रतिशत, तो एक लाख रुपए का प्रीमियम है हमारा नॉन गारंटेड सर्वाइवल बेनिफिट का, राइट। उसमें हम निकाल लेंगे इसका एक लाख का आठ परसेंट तो आठ हज़ार रुपये हो जाएगा। अब आठ हज़ार को हम गुणा कर देंगे चालीस में तो तीन लाख बीस हज़ार रुपये ये हमारा नॉन गारंटेड सर्वाइवल बेनिफिट निकल के आ गया। अब टर्मिनल बोनस जो है जिस तरीके से पॉलिसी ब्रोशर में शो हो रहा था तो उसका एक ही तरीका था कि समर शॉर्ट पे इसकी कैलकुलेशन हो और समर शॉर्ट में वो हर साल ऐड होता रहे, जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट निकाला जाता है उस तरीके से इसकी कैलकुलेशन की जाए, तभी ये करोड़ों में पहुंच सकता है, जैसा पॉलिसी ब्रोशर हमें डॉक्यूमेंट में देखने के लिए मिला। तो उसी को आधार बना के हम यहाँ पे अज्यूम करेंगे, राइट। और जो टर्मिनल बोनस है हमें प्रीमियम पेइंग टर्म या पॉलिसी के 10 साल एंड होने के बाद ही हमें मिलता है। और इसकी कैलकुलेशन कैसे की जाती है भैया, हमको पता ही है कि इसकी कैलकुलेशन समर शॉर्ट पे की जाती है। तो हमें यह देखना है कि टर्मिनल बोनस कितने साल मिलेगा। 80 में से 40 साल हमने एंट्री एज घटा दी और 10 साल प्रीमियम पेइंग टर्म के घटा दिए, तो कितने साल बचे, 30 साल हमें मिलेगा टर्मिनल बोनस। अब इसकी कैलकुलेशन करते हैं। आठ परसेंटेज का हमने रेट मान लिया। समर शॉर्ट हमारा कितना था जी, यहाँ पे 10 लाख रुपए का। 10 लाख का आठ परसेंटेज जब हम यहाँ पे निकालेंगे तो कितना आएगा, अस्सी हजार यहाँ पे आ जाएगा। तो फर्स्ट ईयर तो हमारा ये मिल गया हमें, ठीक है जी। अगले साल हमारा कितना हो गया समर शॉर्ट बढ़ के दस लाख अस्सी हज़ार हो गया। तो दस लाख अस्सी हज़ार पे फिर से हम उसका आठ परसेंट निकाल लेंगे। जैसा कि मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ कि ये ऐड होगा तभी उसको निकलेगा। आप पढ़ते रहेंगे ना, ध्यान से वीडियो देखेंगे तो आपको सारी बात समझ आएगी, स्किप करेंगे तो कुछ समझ नहीं आने वाला। तो ऐसे हमारा यहाँ पे समर शॉर्ट बढ़ गया। फर्स्ट एडिशन करने के बाद दस लाख अस्सी हज़ार रुपये। सेकंड टाइम हम निकालेंगे दस लाख अस्सी हज़ार का आठ परसेंट, ठीक है जी। दस लाख का, दस लाख अस्सी हज़ार का हम आठ परसेंट निकालेंगे तो छियासी हज़ार चार सौ रुपये निकल के आ जाएगा और हम इसको ऐड कर देंगे दस लाख अस्सी हज़ार में, ठीक है जी। तो ऐसे में जो हमारा जो यहाँ पे समर शॉर्ट बढ़ के हो जाएगा थर्ड ईयर में ग्यारह लाख छियासठ हज़ार चार सौ रुपये। इसी तरीके से अगर हम कैलकुलेशन करते चले जाएंगे तभी ये पॉसिबल है कि जैसा हमें पॉलिसी ब्रोशर में देखने के लिए मिल रहा है, आप चेक करेंगे तो वहाँ पे करोड़ों में आ रहा है, राइट। तभी ये जाकर के टर्मिनल जो बोनस है एक करोड़ से भी ऊपर जाएगा, ठीक है। ये समझाने के लिए कैलकुलेशन का एक वे मैंने दिखाया है, ऐसा होगा ही इसकी कोई गारंटी नहीं है क्योंकि ये चीज़ें पॉलिसी डॉक्यूमेंट में रिटर्न में है। समर शॉर्ट ऑन मैच्योरिटी हमें पता ही है दस लाख पचास हज़ार, तो एक करोड़ बासठ हज़ार छः सौ छप्पन दशमलव आठ छः छः में हम दस लाख पचास हज़ार जोड़ कर जोड़ देंगे और टोटल हमारा जो सर्वाइवल बेनिफिट था एक लाख हमें गारंटेड था और तीन लाख बीस हज़ार हमारा नॉन गारंटेड था, तो चार लाख बीस हज़ार ये हो गया हमारा, हम इसको ऐड कर देंगे। तो ऐसे में अब जब हम यहाँ पे सारी चीज़ों को जब ऐड करेंगे तो आपको यहाँ पे टोटल निकल के आ जाएगा एक करोड़ पंद्रह लाख बत्तीस हज़ार छः सौ छप्पन दशमलव आठ आठ छः, ठीक है। ये आपको मैच्योरिटी पे ये बेनिफिट होगा अगर सब कुछ सही रहेगा। ये एक अजम्पशंस है, सिर्फ example है, वे ऑफ कैलकुलेशन, ठीक है।
अब ये फैमिली केयर ऑप्शन की बात आती है, अगर आपने फैमिली केयर ऑप्शन मान लीजिए हमने यहाँ पे लिया हुआ है, ओके, तो हमारा सम अश्योर्ड ऑन डेथ क्या होगा, एक लाख में हम गुणा कर देंगे दस दशमलव दो जीरो का। चालीस साल की एज है, अस्सी साल का हमने मैच्योरिटी एज वाला ऑप्शन लिया था, दस दशमलव दो का हमने गुणा कर दिया तो दस लाख बीस हज़ार रुपये हमारा यहाँ पे सम अश्योर्ड यहाँ पे हमारा हो गया। ठीक है, अब हमने माना कि पाँच साल तक प्रीमियम हमने पे किया था, उसके बाद में डेथ हो गई, तो जो डेथ हुई वहाँ पे दस लाख बीस हज़ार रुपये नॉमिनी को मिल जाएंगे और जो प्रीमियम है वो वेव्ड ऑफ हो जाएंगी सारी। ठीक है जी, आपको जो सारी प्रीमियम है वो वहाँ पे वेव्ड ऑफ हो जाएंगी, क्योंकि जो, जो सम अश्योर्ड होगा हमारा दस लाख बीस हज़ार रुपये वो हमने नॉमिनी को दे दिया और पॉलिसी हमारा कंटिन्यू रहेगा मैच्योरिटी तक। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है जो आपको ध्यान देने वाली बात है, वो है गारंटीड जो कैश बोनस था हमारा रिटर्न वो यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगा, राइट। जैसा कि हमने फैमिली केयर ऑप्शन में हमने देखा ही था कि हमने अगर आ, ये फैमिली केयर ऑप्शन के साथ में लिया है तो हमारा पाँच प्रतिशत ही मिलेगा अगर हमारा प्रीमियम पेइंग टर्म दस साल का है तो। ठीक है, तो मतलब कि ये रिड्यूस हो जाएगा, ये हमें पाँच हज़ार रुपये मिलने लगेगा पहले ही साल के कंप्लीट होने से लेके अगले दस साल का जो प्रीमियम पेइंग टर्म है, हमारे एक लाख रुपए का जो प्रीमियम है उसका पाँच प्रतिशत मतलब पाँच हज़ार ही मिलेगा। और जो नॉन गारंटेड सर्वाइवल बेनिफिट है, नॉन गारंटेड कैश बेनिफिट भी उसे आप बोल सकते हो, वो जैसे मैंने एक्सप्लेन किया है आपको उसी तरीके से मिलता रहेगा। लेकिन इसी के साथ में जो सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी है उस पर भी इसका इफेक्ट पड़ेगा। जब आप ये ऑप्शन लेंगे तो वो अलग ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि उस पर ये टेबल एप्लीकेबल हो जाएगा। छत्तीस से चालीस की एज हो रही है, ठीक है, मतलब हमने चालीस साल की एज ली है, इस ब्रैकेट में हम फॉल कर रहे हैं। दस साल का प्रीमियम पेइंग टर्म हमने यहाँ पे लिया है, तो उनतीस दशमलव नौ जीरो, उनतीस, उनतीस दशमलव नौ जीरो प्रतिशत जो है ये हमारे प्रीमियम का होगा। क्या होगा? रिड्यूस होगा। ओके, आप देखिए यहाँ पे मैं लिख भी रहा हूँ साथ साथ, गारंटीड रेट ऑफ रिडक्शन अगर अस्सी साल का मैच्योरिटी एज लिया है तो ये एप्लीकेबल हो जाएगा। कैसे? एनुअलाइज प्रीमियम पे माइनस किया जाएगा, एनुअलाइज प्रीमियम का गारंटीड रेट ऑफ रिडक्शन से मल्टीप्लाई करके। तो अगर हम एक लाख का उनतीस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत निकालेंगे तो वो उनतीस हजार समथिंग कुछ आएगा, और उसको अगर एक लाख से माइनस कर देंगे तो सत्तर हजार सौ रुपये निकल के आ जाएगा। अब सत्तर हजार सौ रुपये का दस से गुणा किया जाएगा, अब जो अमाउंट निकल के आ गया सात लाख कुछ हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये, ये आपका हो गया सम अश्योर्ड। यही आपका यहाँ पे कवर माना जाएगा और इसी के ऊपर आपका टर्मिनल बोनस का कैलकुलेशन किया जाएगा। आप कर सकते हो एट परसेंटेज के दर से। अब जो सम अश्योर्ड है ये केवल कैलकुलेशन के लिए हो गया, क्योंकि डेथ केस में आपको ऑलरेडी क्लेम मिल चुका है तो आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा। ठीक है जी, पॉज करके एक बार आराम से देख लीजिएगा, आगे और भी पार्ट आएंगे तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। लोन आप इसका ले सकते हो, अपने सरेंडर वैल्यू का अस्सी प्रतिशत तक आप लोन ले सकते हो, लेकिन नाइन प्रतिशत का नौ दशमलव जो नौ प्रतिशत है, नौ दशमलव बोल रहा हूँ, लेकिन नौ प्रतिशत का दर से आपको कंपाउंडिंग इंटरेस्ट यहाँ पे लगने वाला है और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है ये चेंज होता रहेगा। बाकी अगर आप ये प्लान लेते हो और सरेंडर की कोई बात आती है दस बीस साल में, तो आप ये प्लान ना लो तो ही ज़्यादा बेटर रहने वाला है। बाकी आने वाले पार्ट में और भी चीज़ें आपको पता लगेंगी जो इस पार्ट में नहीं बताई हैं, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा आने वाले सभी पार्ट की इन्फॉर्मेशन जानने के लिए। Thank you so much कि आपने मुझे।